इस वीडियो में हम बात करेंगे MI versus KOL dream11 prediction के बारे में, यानी मुंबई इंडियंस और कोलकाता नाइट राइडर्स के बीच में जो आईपीएल 2022 का मैच 56 है उसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले दोस्तों हमारे टेलीग्राम चैनल के बारे में बात करूं, वीडियो की डिस्क्रिप्शन में और टॉप के कमेंट में आपको हमारे वेरीफाइड टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, जिसमें ढाई लाख से ऊपर लोग जुड़ चुके हैं और रेगुलरली जीत रहे हैं। फ्राइडे सैटरडे संडे उम्मीद करता हूं आपके ये तीनों दिन बहुत अच्छे गए और उम्मीद करूंगा कि हम ये मोमेंटम कैरी ऑन करें। दोस्तों यहाँ पे आपको ये भी बताना चाहूँगा बहुत ज़रूरी चीज़ कि यूट्यूब पे सब्सक्राइब करके बेल आइकन को नहीं दबाया तो मज़ा ही नहीं आया, ये काम भी जल्दी से कर लो। वेन्यू रहेगा डीवाई पाटिल स्टेडियम, जिसके बारे में हर बार बताता हूँ कि एवरेज बाउंस सबसे ज़्यादा है, टूज और फोर्स लगते हैं, गैप फाइंडर चलते हैं। कल आपने डिवॉन कॉनवे का दम देख लिया, गैप फाइंडिंग करते हैं, इस ग्राउंड पर उन्होंने क्या करके दिखाया। आज इसे कौन से प्लेयर होंगे वो भी देखते हैं। करंट आईपीएल में सबसे पहले देख लो, यहाँ हाई स्कोरिंग मैच से शुरुआत हुई, then low scoring, then decent decent scoring गए। पिछले कुछ मैचेस दोस्तों आपको गौर करवाना चाहूंगा, जहां आप देखोगे एवरेज स्कोरिंग चल रहा था। पीयूष भाई कल तो 200 लग गया, बिल्कुल 200 लगा, लेकिन दिल्ली से 120 भी नहीं लगा। तो यहाँ पे उतना आसान नहीं है खेलना, लेकिन दिल्ली से आप देखोगे नॉर्मली देखने को मिला कि नहीं बल्लेबाजी हो रही थी, लेकिन अगर सीएसके देखो टॉप ऑर्डर बहुत बढ़िया खेला, 200 भी मार के दिखाए। तो 16 में से 12 फास्ट को विकेट गई थी, 4 स्पिन को, स्पिन लेकिन गेम में आने लगा है थोड़ा थोड़ा, ये आपको मैं हर रोज़ बता रहा हूँ। और कल हसरंगा हमारे वीसी थे वीडियो में, फाइनल टीम में नहीं थे, लेकिन फिर भी सारे मैच में जीता। और जो गया होगा कुछ हसरंगा को करके कैप्टन वाइस कैप्टन अनवांटेडली यहाँ पे आपको ओपोनेंट परेशान हुआ ही होगा। 202 में से एक सौ सैंतीस विकेटें फास्ट को, 55 स्पिन को, 10 रन आउट हुए हैं दोस्तों। इस ग्राउंड पर स्कोरिंग देख लेते हैं तो पोलार्ड ने 7 मैच में 135 किए हैं। रोहित का रिकॉर्ड थोड़ा खराब रहा, 8 में 84, तिलक का बढ़िया रहा है 3 में 147, ईशान 3 में 80, सूर्य कुमार 2 में 83, एंड्रे रसल 2 में 73, रिंकू 1 में 35 और 1 में 35 के बाद यहाँ वेंकटेश अय्यर 2 में 27, फिंच 1 में 25, ऋतिक 2 में 25, श्रेयस 2 में 25, टिम डेविड 2 में 21, राणा 2 में 12। ठीक है दोस्तों, आज मेरा गला बहुत ख़राब है, मेरी तबीयत भी बहुत ख़राब है, इसीलिए ये वीडियो जो मैं सुबह 9 बजे रिकॉर्ड करता हूँ, आज मैं शाम के 4 बजे के करीब रिकॉर्ड कर रहा हूँ। और अभी भी आप देखेंगे तो मुझे काफ़ी एफर्ट लग रहा है बोलने में, तो अगर आपको लगता है कि हाँ कुछ हेल्प हो रही है तो मुझे अच्छा लगेगा, क्योंकि मैं वही एफर्ट बस आपके लिए कर रहा हूँ। बॉलिंग में टीम सऊदी 3 में 7 विकेटें, पोलार्ड 6 में 7, सैम्स 2 में 5, रसल 2 में 4, बुमराह 3 में 3, मिल्स 2 में 3, राइली मेरेडिथ 2 में 3, उमेश 3 में 3, उनादकट 1 में 2 विकेट है इस ग्राउंड पे, ऋतिक 2 में 2, कुमार कार्तिकेय 1 में 1, शिवम मावी 1 में 1 और सुनील नारायण 2 में 1। हेड टू हेड में 30 मैचेस हुए हैं, जिसमें से 22 बार मुंबई जीती है और 8 बार जीती है कोलकाता। इस साल कोलकाता ने यहाँ पे आपको याद होगा पैट कमिंस की इनिंग्स की बदौलत मुंबई को हराया था। रोहित ने हेड टू हेड में बहुत बढ़िया किया है, 6 अर्धशतक 1 शतक है इनका कोलकाता के सामने 24 मैच में। सूर्य 17 मैच में 480 रन है, 3 अर्धशतक। पोलार्ड 23 मैच में दो सौ चौरानवे रन, 1 अर्धशतक। नीतीश राणा 10 मैच में दो सौ सैंतीस रन, 1 अर्धशतक।
एंड्रे रसल देखोगे थर्टीन मैच में one ninety four run, one half century आपको देखने को मिलेगी। बॉलिंग में तो नारायण का नाम आएगा ही, नारायण नारायण उन्नीस मैच में तेईस विकेट, बुमराह पंद्रह में पंद्रह, रसल तेरह में ग्यारह, टिम साउदी तीन में चार और पोलार्ड तेईस में चार। आईपीएल 2022 के दोस्तों अगर आप यहाँ स्टैट्स देखना चाहोगे, it started with Pat Cummins की 56 की इनिंग्स बहुत बढ़िया था जो कोलकाता ने यहाँ मुंबई को हराया था। दो विकेट भी लिए थे उन्होंने, वेंकटेश अय्यर पचास, सूर्य कुमार fifty two, Tilak thirty eight, Tymal Mills दो विकेट, अश्विन दो विकेट। लेकिन पिछले सालों में वेंकटेश अय्यर, रोहित और बुमराह ने परफॉर्मेंस दिया और इस मैच में सूर्य कुमार 56, राणा 57, रसल पाँच विकेट, पैट कमिंस दो विकेट और रोहित शर्मा 43। तो रोहित का नाम दोनों बारी आया था और हेड टू हेड में भी टॉप पे नाम है। अभी आप मुंबई इंडियंस के player roles plus recent form हर प्लेयर का देख सकते हो। पीयूष भाई ये तो अब हमें पता लग ही गया है। क्रिश्चियन स्टब्स अभी अवेलेबल लगभग हो गए हैं या नहीं कंफर्म नहीं है, लेकिन ये तीन दिन पहले आ गए थे तो होने चाहिए। क्या इनको खिलाया जाएगा? बहुत अच्छे धाकड़ बल्लेबाज हैं, तो अगर खिलाया जाता है तो डिफरेंशियल में ट्राई करेंगे। मुंबई इंडियंस से दस में से दो मैच ही आपको जीतने को मिले, लेकिन दोनों मोस्ट रिसेंट मैच है। पहले आई थिंक इन्होंने राजस्थान को हराया, दूसरा इन्होंने आई थिंक गुजरात को हराया है। रोहित की बढ़िया इनिंग्स थोड़ी सी आई 43 रन की, ईशान की 45 की, मुंबई के लिए बड़ा पॉजिटिव। सूर्य तो बढ़िया कर ही रहे हैं, लास्ट मैच में तेरह किए, लेकिन तिलक वर्मा इक्कीस, पोलार्ड चार और shining light Tim David 44 not out, बेहतरीन इनिंग्स खेले थे। देन बॉलिंग में बहुत बढ़िया सैम्स ने लास्ट ओवर डाला और छब्बीस over two fifty nine for seven, first eighth और ट्वेंटी ओवर डाला था। जनरली ट्वेंटी ओवर नहीं डालते, ये पहली बार इन्होंने डाला था। अगर आप देखो बिग बैश लीग उसमें तो ये हर वक्त डालते हैं, लेकिन यहाँ पे पहली बार, ठीक है। अश्विन आठ विकेट है, टीमाल मिल्स के पास छः विकेट है लेकिन इंजर्ड हो गए हैं, बुमराह पास पाँच विकेट है, इसके अलावा रायली मेरेडिथ पास पाँच विकेट है और कुमार कार्तिकेय। और यहाँ पे एक बार गौर कर लो इवन कायरन पोलार्ड पे ये कुछ ओवर्स डाल रहे हैं। मुंबई आज शायद फैबियन एलन को एक मौका दे सकती है, देना चाहे तो। मुंबई इंडियंस के फुल स्टैट्स प्लस इन्फो, हर एक प्लेयर का रिकॉर्ड आपको दिख रहा है। मैं अब आगे की तरफ चलूंगा लास्ट ईयर के परफॉर्मेंसेज और बोल्ड एलबीडब्ल्यू परसेंटेज पे, इसीलिए अश्विन एक अच्छी पिक बन जाते हैं। कोलकाता ने दोस्तों जीते हैं ग्यारह में से चार मैच, सात हारी है। पॉइंट्स टेबल पे ये जीत भी जाते हैं तो भी इनका बहुत ही कम चांस रहेगा क्वालिफाई करने का। उसके लिए ये चाहेंगे कि राजस्थान सारे मैच हारे, पंजाब अपने तीन में से एटलीस्ट एक दो एक मैच हारे, दिल्ली एक हारे, बेंगलोर अपने एक दो मैच हारे, तो बहुत मुश्किल है कोलकाता का पहुंचना। बट फिर भी मैथमेटिकली चांसेस हैं इनके और चेन्नई के अभी मुंबई रूल्ड आउट हो चुकी है। अगर आप देखो तो श्रेयस अय्यर टीम की मेन इंपॉर्टेंस रखते हैं बल्लेबाजी से, राणा को कंट्रीब्यूट करना होगा, रिंकू सिंह के और लास्ट में एंड्रे रसल। अनुकूल सुधांकर और लास्ट मैच में जीरो पे आउट हो गए, लेकिन ध्यान रखना बढ़िया प्लेयर है, खराब नहीं है, बल्लेबाजी अच्छी है इनकी, ठीक है। देन नारायण है तो टीम में यार डेप्थ तो है, लेकिन परफॉर्मेंस एकजुट होकर नहीं आ रहा, कभी किसी का आ रहा है कभी किसी का। उमेश लास्ट मैच खेले नहीं तो बॉलिंग फीकी लगी। रसल ने तीन ओवर करे, तेरहवां, पंद्रहवां और अठारहवां। सऊदी ने चार ओवर किए, ठीक है। सुनील नारायण तो चार ओवर करते ही हैं, शिवम मावी ने चार ओवर कर दिए, अनुकूल ने तीन ओवर और हर्षित राणा ने दो ओवर किए। ऐसी रही थी इनकी कुछ कहानी।
कोलकाता नाइट राइडर्स के भी फुल स्टैट्स प्लस इन्फो देख सकते हो, बोल्ड एलबीडब्ल्यू परसेंटेज देख सकते हो, नारायण की इंपॉर्टेंस, और वरुण तो अब खेल नहीं रहे बट काफ़ी हाई बॉलिंग परसेंटेज है इनका बोल्ड एलबीडब्ल्यू का। देन कोलकाता के फुल स्टैट्स देख लो। अब प्लेयर मैचअप्स में जहाँ पे मैं आपको थोड़ा कुछ गौर से बताना चाहूँगा, अगर आप देखेंगे तो उमेश यादव ने पांच बार आउट किया रोहित को। अब उमेश अगर आ रहे हैं तो खतरा तो पोज करेंगे रोहित और ईशान किशन के लिए, जिनको इन्होंने एक बार आउट किया है। नारायण ने यहाँ पे फिर आप देखो कि नौ बार रोहित को आउट किया और एक बार ईशान किशन को, तो नारायण और उमेश बॉलिंग से इंपॉर्टेंट जा रहे हैं कोलकाता की। सऊदी चार विकेट, बाकी शिवम मावी ने भी दो बार आउट किया रोहित को। तो भाई रोहित तो तंग हो रहे हैं, लेकिन ये वही रोहित हैं जो कोलकाता के आगे धोते भी बहुत हैं। तो रोहित को मैं तो थोड़ा प्रेफर करने वाला हूँ, टीम में तो जरूर लूंगा। सीवीसी का कॉल थोड़ा सा देखते हैं आगे जाके। सूर्य कुमार उमेश के आगे दो बार आउट है, यार उमेश आपने सबको तंग कर रखा है। टिम साउदी के आगे भी दो बार आउट है, एंड्रे रसल के आगे भी दो बार। तिलक वर्मा देखो ज़्यादा कुछ मैचअप है नहीं, लास्ट टाइम ही खेले थे कोलकाता के आगे, तो थर्टी एट not out की इनिंग्स खेली थी। पोलार्ड पांच बार रसल पे, चार बार नारायण पे, तीन बार सऊदी पे, एक बार उमेश पे आउट हुए हैं। टिम डेविड के नॉर्मल मैचअप्स हैं। एरन फिंच का देखो तो बुमराह और मेरेडिथ पे दो दो बार आउट है, तो यहाँ पे ये जो मेन फास्ट बॉलर्स हैं मुंबई के उनसे तंग हो रहे हैं, लेकिन अगर यहाँ पे इन दोनों को निकाल दिया तो फिंच बड़ा स्कोर कर सकते हैं फाइनली। सो दोस्तों यहाँ पे जब हम बात करें श्रेयस अय्यर की, ये बुमराह, सैम्स, मुरुगन, पोलार्ड सब पे एक एक बार आउट हुए हैं। नीतीश राणा देखोगे तो मुरुगन पे एक बार आउट हुए हैं, पोलार्ड पे एक बार आउट हुए हैं। मेरे को ज़्यादा रेलेवेंस इसका नहीं लगा, लेकिन हाँ मुरुगन अश्विन जरूर आउट कर सकते हैं। रसल बुमराह पे तीन बार। दोस्तों ये तो आपको पता होना ही है। एंड्रे रसल के लिए किसको बचा के रखेंगे? राइली मेरेडिथ को बचा के रखेंगे, ठीक है, और बुमराह को। कहीं ना कहीं यहाँ पे एक आधा ओवर डैनियल सैम्स को भी देना पड़ सकता है, लेकिन डैनियल सैम्स की पिटाई करी है धोखे रसल ने। नारायण को देखो मुरुगन अश्विन के आगे एक गेंद पे आउट हुए हैं, पहली ही गेंद पे, और पोलार्ड के आगे एक बार आउट हो रखे हैं। सो फ्रेंड्स जब आप अपनी टीम करने आएंगे आपको विकेट कीपिंग सेक्शन में ईशान किशन और बाबा इंद्रजीत मिलेंगे, जिसमें ईशान किशन मुझे सबसे सेफ और बढ़िया सिलेक्शन लगी। देखो ओपनिंग पर तो दोनों ही आ रहे हैं, आप ग्रैंड लीग में ना बाबा को भी ट्राई कर लेना, क्योंकि अगर ईशान फिर से डीवाई पाटिल पे जल्दी आउट हो जाते हैं तो कहीं ना कहीं आपको डिफरेंशियल प्लेयर ग्रैंड लीग का ऑलरेडी मिल जाएगा विकेट कीपिंग सेक्शन में। उसके लिए बाबा इंद्रजीत को तीस रन करने ज़रूरी नहीं है, लेकिन ईशान किशन अगर अंडर टेन चले जाते हैं आपका काम लगभग हो जाएगा। बाबा इंद्रजीत को भी आप ट्राई कर सकते हो, ओपनिंग पे आएंगे, लेकिन मुझे लगता है आज कुछ भी चेंज कर सकती है, दोनों टीम्स लगभग टूर्नामेंट से आउट हैं। बल्लेबाजी और कोई विकेट कीपर देखो खेलने के चांसेस रखता नहीं है। Sheldon Jackson, Sam Billings, Aryan Juyal और क्रिश्चियन स्टब्स। देखो स्टब्स और अगर यहाँ बिलिंग्स आ जाएं तो सोच विचार करेंगे, नहीं तो नहीं। और बिलिंग्स को ये नहीं खिला रही कोलकाता, ये उनकी खुद की गलती है, वो खुद ही मैच हार रहे हैं बिलिंग्स को ना खिला के। अगर मैं बल्लेबाजी में बात करूँ, श्रेयस अय्यर, सूर्य कुमार यादव, रोहित, ये तीन के तीन प्लेयर तो मुझे चाहिए ही। इसमें ओपनिंग आपको मिलेगी रोहित से, वन से two down Surya Kumar, one down Shreyas Iyer. Tilak Varma एक अच्छी ऑप्शन है, ये भी आपको मिडिल ऑर्डर में वन से टू डाउन मिल जाएंगे। उसके बाद नीतीश राणा और एरन फिंच हैं दोस्तों।
राणा साहब भी बढ़िया प्लेयर है, इसमें कोई शक की बात नहीं है, तो राणा और तिलक वर्मा को ट्राई कर सकते हो। फिंच भैया ओपनिंग पे आके रेगुलर आउट हो रहे हैं, टिम डेविड लास्ट में फिनिशिंग करेंगे, लेकिन बढ़िया धाकड़ फिनिशिंग करते हैं और आज थ्री डाउन पे आने चाहिए पोलार्ड के ऊपर होपफुली। देन रिंकू सिंह है, बढ़िया फील्डर, बढ़िया बल्लेबाज, लास्ट मैच में रन नहीं आए लेकिन कैच जरूर किया था। ब्रेविस, वेंकटेश अय्यर, रहाणे, प्रथम सिंह, रमन सिंह, अनमोलप्रीत सिंह, रियान भुदी, राहुल भुदी और यहाँ अभिजीत तोमर, ये सब सब प्लेयर्स हैं, इनके खेलने के चांसेस कभी भी बन सकते हैं। रीज़न बीइंग दोनों टीम्स आउट हो गई हैं। अब मैं ऑलराउंडर में एंड्रे रसल, नारायण, सैम्स, ये तीन प्लेयर्स को लेना चाहूँगा क्योंकि ये मुझे लगभग ओवर दे रहे हैं दोनों चार। वैसे सैम्स ने लास्ट मैच में तीन डाले और रसल ने भी, लेकिन ये बल्ले से भी परफॉर्मेंस दे सकते हैं। अनुकूल सुधांकर रॉय एक डिफरेंशियल प्लेयर बन सकते हैं। ये आप देखोगे ना ध्यान से तो पहले मुंबई इंडियंस में ही थे, जर्सी से दिख रहा होगा। और मुंबई इंडियंस ने इनको पूरे टाइम बेंच पर तो रखा ही, जब फील्डिंग की जरूरत होती तो अनुकूल को कहते थे आ जाओ सब्सटीट्यूट करो, तुम बेस्ट फील्डर हो हमारे। तो अनुकूल भैया बदला लेंगे, अनुकूल भैया को चाहिए यहाँ पे कुछ बढ़िया करें। मैं चाह बदला नहीं, मतलब मजाक की बात यह है कि अच्छा करना चाहेंगे फॉर्मर टीम के आगे, ठीक है। ऋतिक शौकीन, मोहम्मद नबी, संजय यादव, फेबियन एलन, चमिका करुणारत्ने आपको बेंच पे मिलेंगे। बॉलिंग में दोस्तों मेरी पहली पिक रहेंगे टिम साउदी, दूसरी पिक रहेंगे यहाँ पे जसप्रीत बुमराह। मुरुगन अश्विन को लेना चाहो ले सकते हो। यह कोलकाता की टीम ना एक तो बाउंस पे बहुत विकेट दे रही है और स्पिनर्स को भी देखे जा रही है, तो एम अश्विन को देख सकते हो। लेकिन बाउंसर्स को देखते हुए मैंने बुमराह और राइली मेरेडिथ को रख लिया है। उमेश यादव लास्ट मैच खेले नहीं थे, खेलते हैं तो ले सकते हो। साथ में शिवम मावी है, कुमार कार्तिकेय हैं, पैट कमिंस को अगर फिर से खिला लें उनकी पचास रन की नॉक देख के तो ये एक ऑप्शन हो जाएंगे। लेकिन मैंने फिलहाल उमेश यहाँ पे राइली मेरेडिथ, बुमराह और सऊदी को पिक किया है। दोस्तों ये मेरा पावर पैक एनालिसिस था छोटा सा आपका, लेकिन उससे पहले एक बार बता दूं हिमांशु राणा भी खेल रहे हैं, बाकी के बॉलर्स कोई खेलेंगे तो टेलीग्राम पे इन्फॉर्म कर दूंगा। ज़्यादा बड़ी ये वीडियो है नहीं, मैं टोटली अनवेल हूँ, उसके बावजूद मैंने ये वीडियो बनाई है। मैं आपके कमेंट देख के हैरान था, मिनिमम 150 प्लस कमेंट्स पीयूष भाई वीडियो का है, वीडियो का है। So overwhelmed by that, thank you आप इतना वेट करते हो वीडियो का, और ये सिर्फ उन्हीं लोगों के लिए है जो बहुत प्यार करते हैं। थैंक यू सो मच, क्योंकि मैं इस हालत में शायद कुछ भी ना कर पाता, मुझे पता है मैंने कैसे वीडियो बनाई है। अब सी वी सी की बात करते हैं। एंड्रे रसल एक ऑप्शन है, रोहित एक ऑप्शन है, सूर्य कुमार ऑप्शन है, श्रेयस अय्यर ऑप्शन है। ये तीन तो मेन दिग्गज बल्लेबाज हो गए। अब मैं कहाँ गेम बना सकता हूँ? मैं गेम बना सकता हूँ यहाँ पे बॉलर्स पे। भाई ये मैच है डी वाई पाटिल में, कल डीवन कॉनवे ने जलवा दिखा दिया, लेकिन अगर ये सेम पिच यूज़ हो गई ना तो वो जलवा नहीं आपके लिए हलवा बन जाएंगे बल्लेबाज और आपके बॉलर गेम जिताएंगे। तो ध्यान रखना उस केस में रसल, सऊदी, मेरेडिथ, बुमराह का, क्योंकि इन पे विश्वास जिताओ। बुमराह को लोग कम लेते हैं, लेकिन भाई प्लेयर तो बुमराह तगड़े हैं ना। मैंने अपनी कैप्टनसी या एंड्रे रसल को दी है और वाइस कैप्टनसी श्रेयस अय्यर को दी है। ये है मेरा कॉल। इसके बाद देखते हैं हमें क्या चेंजेस करने रहेंगे फाइनल टीम के वक्त। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी। यूट्यूब से आप जुड़ना चाहो तो बिल्कुल सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। और दोस्तों लगातार अच्छा करने की कोशिश करेंगे। और टेलीग्राम का लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन टॉप के कमेंट में है।